तुम्हारी हालत देखने जैसे है पत्थर के सर्वाले मैं डाइमंड हेड हूँ, तुम मेरी बात करते हो, कभी अपना नया रूप आईने में देखा है मुझे शैतान बनाने के लिए मैं तुम से बदला लूँगा तुम पहले से ही शैतान थे केविन, अब बाहर से भी बदसूरत बन गए हो जितनी चाहूँ इंसल्ट कर लो, मैं अब भी तुमसे दसकुना बहतर हूँ मेरे पास तुम्हारी सारी शक्तिया है और मेरी भी, मैं हूँ केविन लैने मार अफसोस, उन में से हरी की ताकत सिर्फ मेरे दसवे हिस्से जितनी है यह वो, गविन सही कहती है, यह चीज बहुत गंदी है यह बहुत अपस के थै को बहुत झी मैं हुआ यह पो, पही है प्या प्या понять बहुत बहुत क्या हुआ? मैं कहां हूँ? बेश है हमारा नया चैलेंजर प्लैनेट अर्थ से! चैलेंजर? जरा आराम से तुम नाराज लगते हो! आराम से! आप तो मसा चका नही होगा इस वाले में जोश है तुम मुझे लड़ना चाहते हो तुम जिसे किरों को मैं यू मसल देता हूँ तुमें और खोड़ा चाहिए उससे वाला ताकतवर बेरहम एक असली ग्लाडियेटर की तरह मेरे दोस्त मैं लड़ना नहीं चाहता एक इंसान अकलमंद और भेड का दिल जीतने वाला मुझे दोनों से बहुत फायदा होगा तुम यहां आखिर तुमने मुझे इस अचीब सी जगा क्यों भेजा इसके लिए मैं दिम्मेदार नहीं हूँ तुमने नहीं किया तो फेर किसमें बहुत हुआ मैं अब और बरदाश्ट नहीं कर सकता हम कहां है मैंने पूछाई क्यूं हमें यहां से बाहर निकलने का रास्ता डूढना ही होगा अब यही तुम्हारा घर है भागना नामुम्किन है हम सबको हमारी दुनिया उसे चीन कर लाया गया है हमें इस गैलेक्सी के मज़े के लिए जान हथेली पर रखके लड़ना पड़ता है यह सब कुभारी कलती है इसमें भला मेरी क्या कलती है बता नहीं बसकरती है लंच टाइम ओ गोश इसे देखकर तो जैसे मेरी भूख ही मर गई टेक्नोर्ग अपना हिस्सा मांग ले इससे पहले खालो टेक्नोर्ग कौन है यहां का चैंपियन अकलमंदी इसी में है कि उसकी इज़द करो वाव इतनी बेज़दी तुम इसकी यह बत्तमीजी बरदास्ट कर लोगे देखो मैं तुम्हारी अँआँ बस बहुत हुआ तुम लड़ना चाहते हो तो अपनी साइस वाले किसी से लड़कर देखो अँआँ यह इंसान मुझे हैरान कर रहे हैं उन्हें मेरे पास लेया मैं हूँ स्लिक स्विद मॉंग यह मेगा क्रूजर इस जहाज की हर चीज मेरी है और तुम भी मेरा कोई मालिक नहीं है स्लिक बदमाश मैं बोलूंगा तुम सुनोगे यह आखे इस जहाज की हर चीज देखती हैं और यह हाथ इस जहाज की हर चीज कंट्रोल करते हैं और मैंने तय किया है कि तुम्हारी यह रिष्टेदारी तुम्हें फाइटिंग में एक दिलचस्प जोड़ी बनाएगी जोड़ी नहीं मैं स्लूजर से चिपका नहीं रह सकता तुम्हें तो मेरे मूँ की बाथ ही छीली नमूने अब तुम्हारी किसमत जुड़ गई है अगर तुम्हें से एक मर गया तो इन जंजीरों की वज़ा से दूसरा भी मरेगा तुम्हारा अगला अपोनेंट इंतजार कर रहा है यहां सिर्फ एक ही ज्वेंपियन रह सबता है वो हूँ मैं बहुत बढ़िया पेवतूफ अब चुब भी रहो कैफ अब यह हम दोनों की प्राब्लम है अब यह चुब कूरा मुझे और मुझे और मुश्किल में डालेगा पर ज्यादा देर के लिए नहीं याद है उसने कहा था अव हमारी किसमत जुड़ गई है यह बस दो मिनट पहले की बात है हुआ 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 ह यह तुमने जानमूचकर किया बिल्कुल तेकनोर्ग को कोई पू नहीं करेगा तेकनोर्ग है तुम मेरे बस नहीं हो समझे हेई अगर हमें जिन्दा रहना है तो हमें मिलकर काम करना होगा मैं क्यों तुम्हारे साथ काम करूँगा तुम बेकार हो इस बेवकूफ को मैं अकेले संभालूँगा तुम कुछ कह रहे थे मैं समझ किया स्टिंग फ्लाय के लिक्विड और हीट ब्लास के फायबॉल्स को मिक्स करो किस लिए करो तो सही पता चल जाएगा अगर तुमने अपने पावस कॉम्बिनेशन में इस्तिमाल किया तो तुम्हारी ताकत बहुत बढ़ेगी मिसाल के लिए एक्सेलरेट की स्पीड प्लस फोराम्स की ताकत प्लस डाइमंड हिट की मजबूती इक्वल्स एक बारी बरतम गुसा पेश है हमारे नए चैंपियन्स ओ ये बिल्कुल सही मैं हूँ इनर तुम कितने घटिया हूँ अब उसे खात्म करो जरूर केविन नहीं बहुत हुआ अब नड़ाई का वक्त है फिर से लुको रहम कितनी नई बात है एक गैलेक्टिक हाइपर जम्प की तयारी करो मुझे कुछ नए ग्लाडियेटर्स चाहिए जो हमारे चैंपियन्स के काबिल हों अच्छा है अब हमें कम से कम यहां तो इज़त मिलेगी उससे जिन्दा रखने के लिए थैंक्स बुद्धूराम तुमने मुझे हराया फिर मेरी चान बचाई अब तुम मेरे मालिक हो दनसल वो मेरा आइडिया था मुझे तुम्हारा मालिक नहीं बनना है मैं बस पृत्वी पर लौटना चाहता हूँ अगर तुम अपना पट्टा खोलकर भाग भी गए तो भी ये जहाज जल्दी एक नहीं गैलक्सी में जाएगा पर उन गार्ड्स के कॉलर कंट्रोल तक पहुचने का कोई तरीका ज़रूर होगा हम सब ने कोशिश की पर हम उन्हें ओवर्टेक नहीं कर सके शायदा खेले नहीं पर अगर हम सब मिलकर काम करें तो मैं और भरदाश्ट नहीं कर सकता मुझे जाब से उताना है कभी रोको उसे वो बेकाबू हो गया है शॉक कॉलर्ज बेकार हो गए इसके लिए चाहिए बस एक शॉट सकित और ये छोटू ग्रेमेटर इसनी डिंगे मत मारो छोटे मिया ये काम तो एक बंदर भी कर सकता था तो किया क्यू नहीं तुमने अब ही अब ही तो मजा आने लगा था इसकेप पॉड्स के कंट्रोल यहीं कहीं होंगे उस लिक्स ने तो कहा था वो यहीं से इस जहाज की हर चीज कंट्रोल करता है यह बात पूरी तरह सही नहीं है मैंने कहा था यहाथ इस जहाज की हर चीज कंट्रोल करते हैं उन्हें भी और उन्हें अपने दुश्मनों को खत्म करने में कोई अत्राज नहीं है ना कि तुम्हारी तरह मैंने कहा था यह आखे सब कुछ देखती हैं और अब सब लोग देखेंगे मगर शुरुवात में तुम लोग नहीं मरोगे यह मरेंगे अकर हमें हार नहीं है तो क्यों ना हम लड़कर हारे कमाल की जोड़ी है हमारी मुझसे गले लगोगे तो पिछब जाओगे इसकिवारे मेंगे आर नहीं जाओगे है आराम से हमें एसके पोर्स रिलीज करने के लिए इसकी ज़रूरत है अब मैं तुम्हारी बात महीं सुनूंगा ये शो का हिस्सा नहीं है मेरा हपम है कि तुम रुको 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 केविंड रुको क्या मैंने कहा रुको ये तुमने कैसे ये सिर्फ गंचोल कंसोल ऑपरेट नहीं करता ये खुद कंचोल कंसोल है और अब मैं जहाज की हर चीज कंचोल करता हूं वैल तुम्हारे लिए एक्छा है मज़ मुझे तुमसे छुका ना मिल गया है, यही कापी है इंटर गैलेक्टिक हाइपर जंप लाउंच हो रहा है यह मैंने नहीं किया, और मैं इसे रोक भी नहीं पा रहा तुम्हारा मुझ पर उतना कंट्रोल नहीं है जितना तुमने सोचा था जल्दे, हमें एसकेप पॉट्स तक बहुचना होगा, वरना हम दूसरी गैलक्सी में पहुच जाएंगे मदद का एक हाथ बढ़ाओं या छेट तुम्हारा एसकेप पॉट्स लेकर अपने प्लानेट्स में वापस लोट जाओ और तुम भी, नहीं, मेरी जिन्दगी तुम्हारी है और मैं उसे वापस दे रहा हूँ, अब जाओ ओ नो, ये भी अभी होना था नन्य पेकार इंसान, स्लिक्स विद्मांग को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता कोई नहीं केविन, तुमने मेरी जान बचाई? बिलकुल, आखेल इन बाकी लूजर्स को बचाने में मैंने अपना टाइम क्यों बिट किया क्योंकि मैं खुद तुम्हे सबक चिखाना चाहता हूँ तुम्हारी मदद करने के लिए तुम्हारा चंचा टेक्टॉर यहान आई है और मेरे पावर्स कंबाइन करने की सला के लिए थैंक्स कम आन, प्लीज काम करो, बस एक बार एक और एलियन को बुलाने की तकलीफ मत उठाओ, मैं तुम्हारे सारे फावर्स बहुत अच्छी तरह जाग चुका हूँ अच्छा, पर शायद तुम अब तक कैनन बोल्ड से नहीं मिले हूँ फिलना मत पो तुमल एक गेम खेले, इसका नाम है डॉजबॉल कॉम अन, कॉम अन एक नोर मुझे लगा तुम चले गए मैंने कहना मेरी जिंदगी अब तुम्हारी है अब हिसा परावर हुआ तो तुमने मुझे चंचा कहा था एंटरगेलेक्टिक हाइपर जंप लाउच हो रहा है बेंड क्या तुम ठीक हो हमने तुम्हें हर जगे तलाश किया कहा थे तुम लंबी कहानी है तुम ठीक हो हाँ ठीक हूँ और केविन का क्या हुआ उसे खेलने के लिए नया साथी मिल गया